प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी सोमवार को बिहार के लिए कुछ नए प्रोजेक्ट्स का शिला न्यास करने वाले हैं इसमें 14,000 करोड के 9 हाइवे प्रोजेक्ट्स शामिल है इसी के साथ साथ पीएम मोधी बिहार के सभी 45,945 गाउं को ऑक्टिकल फाइबर इंटरनेट प्रोजेक्ट का भी उद्गाटन करेंगे दोपहर के 12 बजे वीडियो कांफरेंसिंग के जरीए शिला न्यास कारिक्रम होगा इस कारिक्रम में मुख्यमंत्री नितीश कुमार उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोधी और पत निर्मान मंत्री नंद किशोर यादव भी नो हाइवे प्रोजेक्ट का शिलान्यास होना है उनके बारे में पीमो की तरफ से जानकारी साजा की गई है हाइवे प्रोजेक्ट की बात करें तो इन नो प्रोजेक्ट की कुल लंबाई करीब 350 किलो मीटर है इन्हें बनाने में 14,258 करोड की लागत आईगी इस मामले में जारी सूचना के मुताबिक बिहार में इन सडकों के निर्मान से विकास को तो बढ़ावा मिलेगा ही साथ ही इस से शेहरों तक का संपर्क भी काफी बहतर होगा इसके लावा बिहार और इसके आसपास के शेत्रों में आर्थिक विकास में भी तेजी नजर आएगी बिहार क के बुनियादी धांचगत विकाज के लिए विशेश पैकेज का एलान किया था करीब 54,700 करोड रुपए की लागत से 75 परियोजनाओं पर काम होना था जिन में से 13 परियोजनाओं अब तक पूरी की जा चुकी है और 38 परियोजनाओं पर फिलहाल काम किया जा रहा है जबकि ब पियमोदी आज जिन परियोजनाओं का शिलन्यास करने वाले हैं उनके पूरा होने पर बिहार में सभी नदियों पर पुल होंगे और राज्ये के बड़े राष्ट्रे राजमार के चोड़ी करन की प्रक्रिया भी पुरी होगी इसके लावा पूरा काम होने के बाद औसतन बिहार में हर 25 किलोमेटर की दूरी पर एक पुल होगा वहीं डिजिटल क्रांती से जोडने के लिए राज्ये के कोने कोने तक तेज गतिक इंटरनेट सुविधा पहुचाने की भी तैयारी है जिसे बिहार वासियों को पियम मोदी की तरफ से बड़ी सौगात कहा जा सकता ह वैसे पियम मोदी की ओर से इन परियोजनाओं का शिला न्यास ऐसे वक्त पर किया गया है जब चुनाव को लेकर बिहार में राजनीती अपनी चरम पर बेरहाल आपको बिहार की लोगों के लिए पियम की ये सौगात कैसी लगी कॉमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं साथ इदेश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप सब्सक्राइब कीजिए टीवी नाइन भारत वर्ष देखिये लूट घर हर राज साड़े नौ बजे फिकराब की